हेलो नमस्ते राम राम जी कैसे हैं आप सभी आशा करते हैं कि आप सभी भी ठीक होगे और बले चंगे होगे और यह देखिए जी यह है सुबहे के दस बजे की क्लिप है तो अभी आया हुआ है यहां पे सब्जी वाला तो यहां पे चल रही है सब्जियों की खरीदारी तो कई दिन की मडाई खट्टियों रखी थी तो मैंने सोचा कि चलो गाजर का अलवा बना लेते हैं और फिर कुछ एक सब्जिया भी ले ली यहीं से तो सोचा कि चलो इस बार बजार से रहने देते हैं तो इस बार यहीं से ले लेंगे तो यह देखिए जी इस टाइम पर सब्जिया ली तो उस टाइम पर वेदान सी पता निलगा कि किस टाइम पर निकल गी वहां से क्योंकि साथ में ही थी है तो वहां से निकलके इसने कर लिए सारे के सारे कपड़े गिले कर लिए यहां पे अंदर आके बाल्टी में थोड़ा सा पानी रखा था उसमें सारे कपड़े गिले कर लिए इसने और यह देखिए जी यह वाली जो क्लिप है यह एक बजे की क्लिप है उस ताइम तब तो मेरा काम कुछ भी नहीं बना था तो क्योंकि उसके स्कूल के कोट की चैन खराब हो चुकी है तो अब भी ये वाले जो वीडियो है ये है साड़े तीन वजे का तो मैंने सोचा कि चलो बच्चे सो रहे हैं तो अभी मैं थोड़ा वो होती है गाजर किसने वगएर का काम कर लूँ पर मैंने काम शुरू भी नहीं किया था तो तब ही वेदानसी आगी और बच्चों को भी पता नहीं क्यों पता लग जाता है कि हाँ आज काम कुछ जादा है तो उनकी कुछ अलग ही एक्टिविटी चलती है फिर और ये देखो वेदानसी जीद कर रिथी की ममा मैं भी काम करवाँगी तो आज कल वेदानसी कुछ जादा ही कमेरी होती जारी है जादा ही काम पे द्यान देने लग गी है वो और ये देखिए जी इतनी ही देर में आरव भी उठी है सोके तो अभी चार बजने वाले हैं तो मैं ये इसोच रिति एक पर ये गाजर वगएरा के मतलब की छील के इनको दो दूँ फिर उसके बाद चाए बना लूँगी चार बज गये थे ना तो तभी चाची भी आगी यहां पर तो चाची देख रही थी यहां पर बच्चो को तो मैंने उसी टाइम पर ये गाजर भी दो दी थी और मैं चली गई थी फिर कीचन में तो मैं दिखाती हूँ अभी कीचन में क्या कुछ काम हुआ था गाजर दोने के बाद 10-15 मिनट के लिए से ही छोड़ दी दी दसक मिनट के लिए जिससे की पाणी सा निकल गया था इनका और ये देख लो वेदान से कितनी जादा कमेरी छोड़ी हो रही है तो मंडी पड़ी पर ने के बाद ही गैस उन की थी मैंने तो कई दिन की मलाई थी है कि यह दो के मलाई कर्छी घटियो रुखी थी तो मलाई को रखती हूं मैं फ्रीजर में जिससे कि इसमें कोई भी कमी नहीं आती विलकुल भी खराब होने के कोई चांस नहीं रहते और अभी तो मोसम वैसे ही ऐसा है कि कोई चांस ही नहीं है ऐसा खराव होने का या कुछ भी और आप यह वाली वीडियो कंप्लीट देखना बहुत ही ज्यादा यूजफुल वीडियो है आप देखते ही फटा-फट इस चीज की गैरंटी मैं लेती हूं कि आप यह वाली जो आज की जो वीडियो है दे काफी सपीड थी उनकी तो अपने वाला कदू कसले के आये थे वह उससे नहीं बना उन पर क्योंकि होता है यह मतलब की अपने गर की चीज पर जो आच चलता है वह दूसरे की पर नहीं चलता तो यह देखिए जी चाय वगारा पी ली है तो अभी गाजर किसली थी तो अभी मैं कुकर में डाल के रख दूँगी इसके अंदर मैंने सिफ दो चमच पानी आड किया है जिससे कि यह तली में लगेगा नी और अभी डखन बंद करके मैंने इसको रख दिया है और इसके अंदर सिर्फ एक सीटी बरने देनी है मतलब कि आने नहीं देनी है सिर्फ बढ़ जाए तो तभी बंद कर देनी है और यह देखिए जी मलाई उबल चुकी है और एक गैस पे मैंने रखी है गाजर उबलने के लिए क्योंकि यह दायते के लिए हैं सुबह बनाऊंगी मैं रहता तो कुछ एक त्यारिया मैं भी शाम के टाइम ही कर लूँ क्योंकि सुबह के चाइम बच्चे हैं तो कई बार ऐसा होता है कि बच्चे ज्यादा प्रेशान कर देते हैं तो उसमें दिक्कत सी आती तो कुछ एक काम मैं शाम को ही कर देती हूं सब्जी वगारा कर कटिंग करने का और यह देखिए जी ती नोगया चुल ले जल रहे हैं विग्यास के तो म रख्याएगा और यहां पे ना काफी चिट्टे निकल रहे थे इससे तो इसी विजए से मैंने अपना पेस कवर कर लिया था और यह देखिए जी मलाई में से गी निकलना स्टार्ट हो गया है तो अभी बिल्कुल मतलब की स्मूध है इसका जो टेक्च्चर है यह दिख रह इसे पहले ही बंद कर देना है क्या ले क्या है अच्छा यह बताओ ममा क्या बना रही है यह गजर पाक क्या बना रही है दांशु क्या बना रही बचक क्या बना रही है अब ममा जो ना बटू अभी खेल लो दो लो जो जो नो वेटा ममाने काम करने दो जो बटा कडाई के पास नहीं क्या करते चोटे बचे ठीटा लेक जगा और यह देखिए जी अभी सिर्फ एक मिनिट ही रखूंगे मैं इसको क्योंकि अगर जो एक म बन जाएगा और सारा कुछ खराब हो जाएगा बिलकुल भी तो कुकर में से मैंने सिट्टी निकाल दी थी और अभी इसको किसके अंदर गाजर के अंदर वैसे ही पानी बहुत होता है तो इन में से पानी छूप गया है काफी सारा तो यह देखे जी जब ऐसा टेक्च्चर तो गैस बंद कर देनी है आप उंगली पे निकाल के देख लेना यह देखो दाना नी बना है बिल्कुल भी सिर्फ बिल्कुल ऐसा ही चाहिए हमको और गैस मैंने बंद कर दी है भी तो यह कडाई गरम है तो इसी वज़े से यह ऐसे उबर रहा है तो एक दो बार मैं ओर चला दूंगी जिससे यह तली में ज्यादा नहीं लगेगा तो यह देखिए जी गाजर हमारी मतलब की 50% कूक हो जाती है इस टाइम पर जो गाजर है हमारी तो बहुत ही अच्छा बनता है गाजर कालवा और यह देखो सिर्फ दो गूठ पानी डाला था मैंने और कितना पानी छ राइड कर दूंगी जिससे की गी आसानी से अलग हो जाएगा इसका तो मैं आगे का सारा प्रोसेस करूंगी चुले पर क्योंकि ठंड काफी होगी और ज्यादा देर तक यहां पर खड़े होके करना पड़ेगा और वहां पर चुले पर तो मतलब की आग जड़ा के वहां प तक वह चिन्नी मेल्ट हुई तो तब तक मैंने शाम की पूजा करके आई थी मैं क्योंकि मैं अगर उपर से आगे करती तो काफी टाइम हो जाता तो मैं पूजा पूजा करके गई थी और यह देखे जी तब तक गी मतलब ठीक हो गया था ज्यादा गरम नहीं था तो सारा गी निकला है मतलब कि बहुत ही यूजफुल ट्री कि आप इसको जरूर से जरूर ट्राई करना बस एक दो बाते द्यान रखनी है कि इसके अंदर दाना नहीं बनने देना है अगर दाना बन गया तो सारा का सारा खराब हो जागा तो यह देखो कितना अच्छा मावा त्य काम के 6 बज़ के 19 मिनट हो चुकी थी तो यह देखिए गाजरो में से मतलब की जो चिन्नी है वो मैल्ट होगी है और काफी सारा पानी बन गया है तो अच्छी सी आग जला ली है मैंने बहुत मतलब बहुत अच्छा लगा यहां पर ठंड काफी होगी थी वेदान सी यहां प अब ही कुछ बता रहा था मुझे तो उसको थोड़ा बहुत दुमा लग रहा था तो वही बाते कह रहा था रख और यह देखिए जी यहां पर जान पर गैस पर कोई काम आदे गंटे में होता है न तो वही काम चुले पर 15 मिनट में हो जाता है तो और ठंड इतनी जादा थी तो चुले के पास बेठे बेठे ठंड भी नहीं लगी और मैंने यहां पर फिर एक बार तुम मम्मी से बात की थी क्योंकि अभी मम्मी यहां पर नहीं है मम्मी की तबि आओ यमी यमी बेठा इसको दूर कर ले यहां पर मत खड़ा हो यहां पर आके बिठे मम्मा के पास बदिया लगए लगए नए कमबड का मुरत कर दिया इनके का टीवी देखा है और अब ये रहा और ये देखिए जी अम अभी वेदानसी से बोल देखे और गाजिर का जो पानी था शुगर का वो सारा का सारा सूप चुका है मतलब इसी के अंदर रिडियूस करना है उसको खतम कर देना है बहुत ही गजब का टेस्ट आता है आप इस मैथर से कभी गाजिर कालवा बना के देखना बहुत जल्दी भी बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनता है जब सारा का सारा पानी खतम हो जाए तो उस टाइम पर इसके अंदर मावा एड़ करना है मैंने इसका डाई के अंदर थोड़ी सी गाज़र वाँ से डाल ली थी जिससे कि के अंदर जो गी की चिकनाई है वो सारे की सारी निकाल दीकी और अभी इसको सिर्फ 5-7 मिनट के लिए ही रखना है क्योंकि अभी ज्यादा टाइम नि लगेगा ये लखड़ी निकाल के मैंने इस पर डाल दिया है पानी ये बाद में फिर यूज हो जाएगी तो ये देखि है तो गरम का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है और अभी मैंने इस सीजन का तीसरी बार बनाया है ये गाजर कालवा तो वीडियो में शेयर नहीं कर पाई आपके साथ पर इस बार शेयर की है और सच में हर बार मैं ऐसे ही बनाती हूँ तो आप जरूर से जरूर ट्राय करन है तो मैं चली गई थी उपर यहां पर बरतन वगार अप थे तो अभी मैं एक बार बरतन साफ कर लूँ काफी टाइम हो गया था और आज आरव के पापा भी नहीं आये था अभी तक उनको कुछ एक काम था तो उन्होंने पहले ही बता दिया था कि मुझे आने में देरी हो जाएगी तो इसी वज़े से मैंने सोचा कि चलो मैं पहले आज यह काम कर लिए और फिर उन्होंने बोला था कि खाना भी नहीं बनाना है तो मैं कुछ लेके आऊंगा तो फिर खाना भी नहीं बनाना था तो जब खाना नहीं बनाना होता तो काम जल्दी ही निपड़ जाता की तो अभी मैं दर्वाज्य खोल की आई हूं तो बरतन भी साफ कर लिए हैं मैंने दूद गरम हो चुका है तो काम मेरा ज्यादा तरबन चुका है अभी खाना बनाना नहीं है तो जो भी कोई मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना ज्यादा से ज्यादा करना चैनल को सब्सक्राइब करना खें है और यह देखिए जी यह लेके आये थे यह दो रोल थे यह और कुछ गाजिर का अलवा खा लिया था और बलकि ना इसमें से अधा रोल बच भी गया था पर टेस्ट सच में बहुत यमी था यह चाप रोल थे तो प्लीज चैनल को पर आपको वीडियो अच्छी लगी है और थोड़ी से भी इंफर्मेटिव लगी है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना और शेयर